शुरू करते हैं आज से से शेक्षन सी और जो कि चप्टर नुमर 6 जो कि सबसे ज़्यादा अवेटेड है यानि कि बहुत बचे इंग्जार कर रहे होते हैं कि हमें ये 6 चप्टर का कोश्चन में करवाये जाए तो चलिए हम सबसे पहला कोश्चन देते नवरीत का जब चप् हमें कि बच्टे है तो. इसे यह एक लाइन हो गृए हमारा ठीको इसे लाइन कहते है इसे लिगते हैं और इस्टे आप. हमने क्यों लिखते हैं और यह बोला है कि टू लाइस इंटर सैक्ट इसको और presentation जोकि 25 Whoo और यह कैई एक और hardest चेट करना है कि अ इसके इखें और यह एंगल इसके एक्वल हो जाए यानि कि अगर आप लिखना चाहे तो 1 2 3 4 अपको प्रूफ क्या करना है तो प्रूफ यहाँ पे लिखना होगा तो प्रूफ एंगल 1 इक्वल टू एंगल 3 और एंगल 2 इक्वल टू एंगल 4 तो आपको पर देखेंगे तो यह सीधी रेखा है और यह भी सीधी रेखा है तो हमें क्या करना यह जितने भी बहार के तरफ निकला हुआ है सभी को राखिक UD, यानि कि linear pair angle से काम करेंगे, उसे समझने की गोसिज करेंगे, तो यहाँ पर लिखावाय लायन, angle AOC, दिखरा होगा आपको angle AOC, plus angle AOD, यह किसके equal हो जाएगा, 180 degree, यानि कि 180, जिसे हम लोग linear pair कहते हैं, क्या कहते हैं, linear pair, इसका हिंदी में बता दे रहो, राखिक UD, कहते हैं इसको, फिर इसी तरीके से इनको पहला समिक्रन मान देते हैं, फिर इसमें दूसरा अगर आप देखो, तो यह वाला line है, इसके लिए आप क्या लिख होगें, angle AOD, प्लस angle DOB, यह क्या हो जाएगा, यह भी equal to 180 degree, जो कि हमारा second समिक्रन हो जाएगा, ठीक है, अब हमने क्या किया था, इस angle के बारे मता है, AOD, और DOB, यह दोनों तो, क्योंक क्योंकि दोनों एक दूसरे का एक सासी, एक सासी है, तो हम लिख सकते हैं, from equation, first and second, we get, आपको क्या मिलेगा, देखिए, angle AOC plus angle AOD equal, sorry, equal to angle AOD plus angle DOB, दोनों साट अगर देखोगे लो, तो आपको कुछ है common देखेगा, AOD और AOD, यानि कि, AOD से AOD को खतम कर दीजे, तो इसे क्या हैगा, AOC equal to angle DOB, और अगर आप देखिए, तो AOC equal to क्या है, हमने उपर लिखा हुआ है, angle AOC, जो की angle 1 है, equal to angle, और ये जो है, DOB, आपको angle क्या है, 3, तो देखिए, ये proof हो गया लिख, क्या बोला था, मैंने आपको 2 proof करना है, और angle 1 equal to angle 3 आ गया, अब आपको क् क्या है, तो देखिए, आपको क्या लिखना होगा, यहां से फिर से लिखेगा, angle AOD plus angle DOB equal to 180 degree, क्योंकि देखिए, ये लाइन भी कहा है, आपका सीधा 180 degree हो रहा है, तो ठीक है, इसको आप सम्मी करां थार्ड माल लिजी, फिर इसी तरीके से दोवारा अगर आप इसको देख इसको रहा है, तो यहां से लिखेगा, उसे रहा है, यहां से अगर आप देखिए, तो वही से उपर वाले फंसर के तरह करना है, AOD plus angle DOB equal to angle DOB अब AOD है क्या, देखिए, AOD और B, जो कि आपका angle 2 है, और यह BOC क्या आपका angle 4 है, तो देखिए, angle 2 equal to angle 4 और यह भी फ्रूड होगे, इसका मतलब क्या हुआ, कि आपने यह प्रूफ कर दिया, इसका जो opposite angle है, opposite intersecting है, वो क्या है, एक दुसरी का equality, इसे ही हिंदी मता आ जाता है, इसे वर्टिकली opposite angle को, opposite angle को का जाता है, सिर्सा भी मुख, मुख कोन, ठीक है, जैसे कि इसे 1 equal to 3 और जैसे यहाँ पे अगर आप समझे, angle 1 equal to angle 3 और angle 2 equal to angle 4, इस बात को ध्यार रखेंगे, के वाल आपको, देखिए, कहीं भी हिंदी इंगल से कोई सब्सक्राइब करता है, केवल आपको यह ध्यार रखना है, जहाँ वर्टिकली है, उसे सिर्सा भी मुख कोन बोलेंगे, और जहाँ पे linear pair है, उसे रैकिक लिम बोलेंगे, और इस तरीके से यह सवाल solve हो जाता है, चलिए, तो अब सुरू करते है, तो इस नमबर second है, और य इसमें आपसे पूछा है, कि आपको X का value निकालना है, और यहाँ पे Y भी दे रखा है, और Z मी दे रखा है, लिकिन यह है, क्या ना, ratio में दे रहता है, ratio का मतलब होता है, अनुपात में, कैसे है, अनुपात में, इसे हम कैसे find करेंगे, लगे, अभी हम कुछ दिर पहले आपसे इंट्रेक्ट करती है, तो इसका vertically opposite angles से इखोल होता है, आप भी बताइए, क्या यह यहाँ भी Y नहीं हो सकता है, क्योंकि यह दोगा, इसका मतलब यह और Z, इन डोनों का संकितनी को बराबर होना चाहिए, 180, तो इसका मतलब Y ratio Z equal to 7 is to 8 दिया हुआ है, तो हमें मानना होगा, let Y equal to Y, जो कि क्या है, vertically opposite angle, यह तो छोटी सी information जो मैंने आपको दिया, और लेकिन आपको कैसे लिखना होगा, तो Y ratio Z equal to 7 ratio 8, तो इसे X के रूप में आप मान सकते हैं, तो आप इसे ऐसे लिखेगे, 7X plus A to X equal to 180 degree, हमने ऐसा क्यों का, क्योंकि यह दोनों जो होते हैं, आसन कोन कहते हैं इसे, और या फिर इसे ही बोलेंगे adjacent angle, तो adjacent angle का sum कितना होता है, 180 degree के बरावर होता है, यह सब जो concept हैं, आपको थोड़े lines और angles के बारे में पढ़ करके, फिर समझेंगे अगर, तो फिर आपको भी इस तरीके से समझ में आ जाएगे, कि कौन सा angle कितने के ब निकाले, तो 180 degree और नीचे में हम 15 degree लिखें, तो इसे अगर आप डिवाइड करो, तो यह कितना आ जाएगा, 12 degree के बरावर, ठीक है, तो यह 12 y है, तो x का value यह नहीं है, x का value तो हमने ऐसे मान लिया था, इसे कहा किया था, माना था, लेट किया था, कहा किया था, लेट किया इसे में जब भी कुछ रहता है, तो इसे लेट करना पड़ता है, तो अब जो आपके पास y equal to है, वो यह का है, 7 x है, यानि कि y equal to आपका हो जाएगा, 12 into, sorry, 7 into 12, खीक है, तो इससे कहा होगा, अगर आप 12, 7 जा, 84, यानि कि y का value आपका 84 आए, फिर अगर आप से पुछ लि 6 दिगरी का, लेकिन आप से तो यह दोनों कुछ है, आप से क्या कुछ है, आप से कुछ है, आप से कुछ है x का value, और अभी हमने आपको बताया कि जैसे यह दोनों का sum 180 होगा, तो वैसे यह दोनों का sum भी तो 180 ही होना चाहिए, तो उस हिसाब से आप भी बताएगे मुझे, एंगल x plus एंगल y equal to 180 degree होना चाहिए एंगल x कितना है आपके पास आपको पता नहीं है फिर एंगल y आपको पता है यह 84 degree के equal है equal to कहा लिखोगे आप 180 degree अब एंगल x equal to 180 degree minus एंगल 84 degree जब आप इसे minus करोगे तो यह हो जाएगा 6 और यह हो जाएगा आपका 9 96 degree यानि कि एंगल x जो है वो 96 degree के equal है और यही आपका क्या हो जाएगा answer हो जाएगा देखिए कितना आसांज है मैंने इसको short कर दिया है ऐसा नहीं है कि आपको इसी तरीके से थोरा बहुत आपको इसमें ध्यान रतना होगा यहां पर जो जो एक्स है ना यह मैंने रेश्यू के लिए लिए इस बात को खासे ध्यान अठना आपको चलिए देखिए यह जो figure है तो PQ parallel to RS है और YZ num है RS के यानि कि परकटडी कुदर है तो एंगल जो SZX दिया हुए यही सबसे बरी बात है समझेना आज जैड़ एक्स यहां से लेकर यहां तक अगर मैं दुबारा इस पर पेंचनल तो देखिए यहां से लेकर एकर और यहां तक इनका सम्ड दे रखा है 143 आप देखें एंगल लिखेंगे SZX इक्वाल टो आप क्या लिख सकते हो आप लिख सकते हो एंगल XZ क्या लिख सकते हो XZY PLUS एंगल YZS दोनों लिख सकते है YZ और S अब SZX कितना दे रखा है 143 इक्वाल टो यह आपको नहीं बता है क्योंकि यहां से पूछा भी गया, x, z, y, इसलिए हम लिखेंगे, angle x, z, y, plus, और यह कितने के बरावर है, 90 degree के बरावर, जो मैंने आपको पहले ही बताया था, तो यह 90 degree हो गया, तो इसलिए, angle x, z, y, equal to आपके लिखोगे, 143 तो यहां था, मैंने इस सेड कर गी, क्योंकि इस इसको मैंने इधर किया, और इस वाले को इस सेड किया, और यह तो इधर का इधर ही है, तो यह minus होकर के इधर से minus हो जाएगा, अब इसमें से अगर आप minus करेंगे, तो यह कितने के बरावर आएगा, 53 degree के बरावर, यानि कि यह जो angle है आपका, यह आपका 53 degree का angle हो गया, और आपसे पूछा भी गया आपसे, कि find angle x, z, y, तो यहां सी यह एक angle आगया, अब और का पूछा, p, x, z, अब देखे, p यह रहा, x यह रहा, और z यह रहा, यानि कि आपसे angle यह पूछा है, और यह angle कितने के बरावर होगा, तो यह angle देखे, यह जितना angle है, यह total इसी angle के बरा p, x, z, equal to क्या होगा, angle, p, x, z equal to हो जाएगा, angle, s, z, x, अब यह कितने के बरावर, s, z, x, अपने को पहले ही अपने ही लिखा हो, s, z, x, 143, यानि कि यह भी आपका 140 degree के equal हो जाएगा, ठीक है, तो यह दो होगा angle, फिर तीसरा angle है, y, x, z, y, x, और z, यह angle फिर आपसे पूँच है, तो इनने ही निकालने का दो तरीका है, आपके पास, यह angle आपको पता है कितना है, 143, तो angle, p, x, z, plus angle, y, x, plus, z, equal to 180 degree, क्योंकि यह क्या है, straight line है, या तो फिर, linear pair, आपको निकालना क्या हो था, x, y, x, z, यह है आपको 143, plus angle, y, x, z, equal to 180 degree, तो angle, y, x, z, equal to 180 degree, minus 143 degree, अब यहां से दुबारा अगर आप minus करते हो इसे, तो यह हो जाएगा आपका 7, और यहां से एक common लिए थे तो 7, 7 में से यह आ जाएगा, 3, यह 37 degree, यानि कि आपके पास 3 angle था, और 3ों का value उनने निकाल दिया, अगर दुबारा से आप लिखन होगा, angle, x, z, equal to 143, फिर angle, x, z, y, equal to 53 degree, और फिर angle, y, x, z, equal to 37 degree, और यही क्या हो जाएगा, आपका answer हो जाएगा, ठीक है, तो इस तरीके से आपको इसका solution निकालना है,